नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ पीआर। रिया सिन्हा आपके साथ है। प्रारंभिक शिक्षकों के नियोजन की प्रक्रिया चल रही है, इसके बारे में जो भी अपडेट्स होता है हम आपको ज़रूर बताते हैं। तो फिलहाल नब्बे हज़ार सात सौ बासठ प्रारंभिक शिक्षकों की नियोजन की प्रक्रिया चल रही है, काउंसिलिंग चल रही है। दूसरे चरण की काउंसिलिंग की शुरुआत होने वाली है दो अगस्त से, तो दो अगस्त से शुरू की जाएगी। दूसरे चरण की यह काउंसिलिंग तेरह अगस्त तक चलेगी और इसमें जो भी संशोधित शेड्यूल शिक्षा विभाग के द्वारा जारी किए गए हैं वो हम आपको बताएंगे। इसके अनुसार नगर निकाय में दो अगस्त से पाँच अगस्त तक काउंसिलिंग होगी। प्रथम चरण की काउंसिलिंग पाँच जुलाई से बारह जुलाई के बीच हो चुकी है और अब दूसरे चरण की काउंसिलिंग दो अगस्त से शुरू होने वाली है। इस संशोधित शेड्यूल के अनुसार दो अगस्त से चार अगस्त को क्लास छह से आठ की काउंसिलिंग की जाएगी। पाँच अगस्त से क्लास पाँच से शिक्षक अभ्यर्थियों की काउंसिलिंग जिला मुख्यालय में की जाएगी। बताया गया है कि सात अगस्त, नौ अगस्त और दस अगस्त को प्रखंड नियोजन इकाइयों की काउंसिलिंग जिला मुख्यालय में की जाएगी। वहीं पंचायत नियोजन इकाइयों की काउंसिलिंग तेरह अगस्त को क्लास एक से लेकर के पाँच के लिए काउंसिलिंग मुख्य प्रखंड मुख्यालय में की जाएगी। जारी शेड्यूल के अनुसार नगर निकाय में दो अगस्त को सामाजिक विज्ञान विषय से में क्लास छह से आठ के लिए जिला मुख्यालयों में काउंसिलिंग होगी और चार अगस्त को गणित, विज्ञान और भाषा विषय में वर्ग छह से आठ के लिए अलग ही काउंसिलिंग की जाएगी। नगर निकाय में क्लास एक से पाँच के शिक्षक नियोजन की काउंसिलिंग जिला मुख्यालय में पाँच अगस्त को की जाएगी। प्रखंड नियोजन इकाइयों की भी काउंसिलिंग सात अगस्त को जिला मुख्यालय के सामाजिक विज्ञान विषय में क्लास छह से आठ के लिए की जाएगी और क्लास छह से आठ के लिए गणित, विज्ञान और भाषा विषय की काउंसिलिंग नौ अगस्त को ही की जाएगी। क्लास एक से पाँच के लिए प्रखंड नियोजन इकाइयों में काउंसिलिंग जिला मुख्यालय में दस अगस्त से की जाएगी। एक से पाँच के लिए पंचायत नियोजन इकाइयों की काउंसिलिंग प्रखंड मुख्यालय में तेरह अगस्त को की जाएगी। जहां अंतिम मेधा सूची का प्रकाशन समय रहते किया गया है और उन्हीं इकाइयों में काउंसिलिंग की जा रही है। डीएलएड परीक्षा पास अभ्यर्थियों के लिए मूल अंक पत्र लाना ही पर्याप्त होगा। जिन जगहों पर अंतिम मेधा सूची का प्रकाशन नहीं हुआ है वैसे नियोजन इकाई के लिए अगले चरण यानी तृतीय चरण में काउंसिलिंग की तिथि निर्धारित होगी। काउंसिलिंग की अधिसूचना में कहा गया है कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा आयोजित डीएलएड परीक्षा में पास अभ्यर्थियों के लिए मूल अंक पत्र है वही काफी होगा, आप वही लेकर जा सकते हो। तो जो शेड्यूल्स थे पूरे हमने आपको बता दिए कि किस तरीके से सेकंड शेड्यूल जो संशोधित शेड्यूल है वो क्या-क्या है और जो प्रारंभिक शिक्षकों की नियोजन की प्रक्रिया का दूसरा चरण है वो दो अगस्त से शुरू होने वाला है। डिटेल में हमने बताया कि कब एक से पाँच और कब पाँच से आठ वर्ग के शिक्षकों का जो है काउंसिलिंग होना है। और भी जो भी जानकारी आएगी इससे अपडेटेड हम आपको ज़रूर बताएंगे। तो बाकी और भी खबरों के लिए आप हमारे साथ बने रहे। पल पल के सारे अपडेट्स के लिए न्यूज़ पीआर पर आप आ सकते हैं। फिर से कहूँगी, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए।